बकसर के ही रहने वाले हैं आप और बकसर के विकास के लिए बहुत सारे वादे, बहुत सारे दावे, बहुत लोगों ने किये, बहुत सारे काम भी गिनाय जाते हैं, क्या लगता है बकसर को वो कुछ मिल गया जो अब तक महीं मिला था? देखिए मैं तो यहीं का धर्ती पूत्र हूँ और मैं चुकि सर्विस में था और मैं छोड़ कर पिर यहां के समासिवा में लग गया हूँ लेकिन जो बक्सर को चाहिए बक्सर का जो विकास चाहिए बक्सर की जो जरूते हैं उसको पूराय करने की बात है वो अभी तक नहीं हो पाया है इसको हम दो तरह से देख सकते हैं एक कि क्या पहले था और क्या जरूत था और क्या हुआ और दूसरा है कि आप इस जगह की तु अब बीकास का रसकार कम यहाँ से तो सबसे पढ़ले मैं जो यहां पर्तिनयु जैसे भी होता हो उनका कोई बक्सर से खास लगाव नहीं रहता है और वो यहां के न समस्याओं को ठीक ढंक से समझ पाते हैं ना उनके अंदर में कोई प्रापर वीजन होता है और ना उसको कैसे लागू करना है कैसे यहां के तकलिफों को दूर करना है उसके बारे में भी वह कुछ अपनी अपना काम हुए है या विकास के कारे होए है जोने चाहिए थे नी आज बक्सर और बिहार दोनों जगा आज इतना पिछे क्यों है दूसरे राज्यों से आज हम बोलते हैं कि 20 साल 50 साल पीषे चल रहा है इसके पिछे रिजन का है में रिजन है कि यहां के जो भी पूलिटिसियंस ह काम होते ना कि तना धारय जांड़ा उसी में कि दिन राता और उनका हर समय उसी में चला जाता है इसलिए फुल समंजने की जूड़त है की राजीय। हम पहल giàता है, तो इतों बहुत कुस्च बदला हो नई सरकार भी है, तो क्या लगता है कि केंडी सरकार योजनाय नहीं बना पा रही है या फिर उनी योजनाओं को धरातल तक लाने में यहां कि जनप्रतनिधी सप्चम नहीं हो पा रहा है। किस तरह की गलतिया हो रही है जो भी इसकीम लागू होते हैं तो उसको तो लागू कर दिया जाता है चाहे दिली से लागू करना हो या पटना से लेकिन अभी तक कोई भी ऐसा मेकनिजम नहीं है जिसके माधियम से यह समझ सकें कि वो योजनाय नीचे तक पहुंच रही है कि या उसका फाइदा जिसको पहुंचाना चाहरे हैं उसको मिल रहा है कि यह आज तक कोई भी ऐसा मेकनिजम नहीं हुआ है तो ज्यादा तरके से जमें ऐसा देखा जाता है कि वो सही लोगों तक नहीं पहुंच सकता है जो आपने बोला कि 20 पैसा पहुंच रहा था और 80 पैस पता करने की जुरत है आपको रैंडम चेक तो होता नहीं है यहाँ पर रैंडम ली चेक करें कि हमने इस टार्गेट ग्रूप के लिए यह स्कीम लागू किया उसको मिल रहा है कि नहीं बेनेफिट तो इसकी सक जुरुत है और जब तक यह आप लागू नहीं करेंगे आपक पतिने यहां से बनके जाते हैं चाहिए स्टेट लेवल पर यह सेंटर लेवल पर अब मालिया कि एक फंड मिलता है इनको जो एंपी में ले को फंड मिलता है तो अभी मैंने तो आज तक कभी सुना नहीं कि उन्होंने कोई प्रौपर इसकीम बनाया हो कि मेरे को यह दो इसका प्रौपर यूटिलाइजिशन होना चाहिए उनको पूरी जनता के सामने उस पूरे चीजों को रखना चाहिए कि हम आरे पास हमको इतना फंड मिल रहा है हम यह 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 उजना है इसके हेल्प से इसकी मदद से करेंगे चाहिए चोटा हो या बड़ा हो तो यह प्रया क्या दाइट ऐसी है जंता को ज्यादा समझ पाथी है और कि यह तो यहीं चीजों को आप जब तक कृटिकली करने का मतलब यह है कि आपको यह समझना पड़ेगा कि जो भी हम लागू कर रहे है वो जंता तक पहुँंच रही है कि उसका बेनेफिट उसको मिल रहा है कि अग का कोई यूज नहीं है यह वेस्टेज हो जाता है तो हर सरकार चाहिए वो किसी भी पाटी की सरकार हो किसी भी स्टेट में हो तो उसका फायदा जरूर पहुंचाना चाहिए एक तो यह बात होगी दूसरी बात यह बोलूंगा कि आज भी हमारा स्वतन्ता के कितने साल हो गए और आज भी जो बेसिक रिक्वार्मेंट है वो कोई भी सरकार पूरी नहीं कर पा रही है आज बेसिक रिक्वार्मेंट क्या है हमारा बेसिक रिक्वार्मेंट है कि सिक्षा आप बताइए यहां सिक्षा की क्या हालत है आज सारे बच्चे बाहर जाके पढ़ रहे हैं क्यों आपने बच्चे को बाहर क्यों भेजें और बाहर भेजने का मतलब आज देखें बिहार के बहुत सारे बच्चे जो हैं आंधरा में करनाटका में तमिलाडू में महाराष्ट्रा में पढ़ रहे हैं यहां से लाखो करोड़ों रूपे जा रहा है बाहर उनकी उनके खर्चे के लिए अगर आज यहां सब सुविधाएं रहती बिहार में तो वह सारे पैसे यहीं खर्च होते यहीं ग्रोथ होता तो आप पूछ रहे थे मेरे को बिहार में क्या प्रावलम है तो यह बहुत बड़ा प्रावलम है अच्छा दूसरी बात मैं जिसे कि चिकिस्सा के बारे मे आज हम इलाज करने के लिए आप मसूस कर रहा होंगे देख रहा होंगे दिनदाथ आज हम इलाज करने के लिए यहां से पटना जाना पड़ता है बेसिक रिक्वायरमेंट जो है बेसिक इलाज के लिए अगर तो पटना जाएं बनारस जाएं दिल्ली जाएं और कोई चाहिए लेकिन मैं देख पा रहा हूं इसलिए मेरे अंदर दर्द है कि ये जनद्रतिनिधी को और एर्ग्रेसिव रूप से सामने आना चाहिए सरकार को कि जम्यादारी बनती है यह दो चीज़ हूगा थीसरा यह करशी परधान दिश वह पर चेता है तो किसाने जहरत है उसको यह मत क्यों नहीं चैनलाइज़ आप आप जिसे की माल लें कि हमको पानी की जुरत है। यहां कितनी अच्छी इरिगरशन सिस्टम है यहां पे साहबाद जीले में लेकिन पानी नहीं रहता है समय पे जरुष तो उसको कौण बैएस। उसकी बैस्ता कौन करेगा। जिसे बीज की बेवस्ता है, खाद की जुरुदत है, चली ये तो हो गया कि खेती के लिए, जो अपनी हमारी फसल तयार होती है, तो उसको हम प्रॉपर धंग से बेच नहीं पाते हैं, हमको सही दाम नहीं मिल पाता है, हमको बिजनेस मैन के हाथ में जबरस्ती देना पड़ता में, तो अभी तक ये विवस्ता नहीं है, ये लोग एनाउंस कर दियें, सब कुछ बना दियें, लेकिन वो लागू नहीं हो पाता है, तो उसको लागू करने की जूरत है, ये समझने की जूरत है कि उनको कैसे उस बेनेफिट को पहुंचाए जाए, तो जो पब्लिक है, आ अब किसी भी फिल्ड की बात करें, आप रोड की बात कर लिजे, तो अभी जैसे बहुत बड़ा काम हुआ, अच्छा काम हुआ है कि रोड पटना से बक्सर तक हाईवे बन गया है, लेकिन जैसे हाईवे छोड़ते हैं, फिर वही प्रॉलम आ जाता है, आपकी रिस्पॉंस इतने एक्सिडेंट के हो रहे हैं, कुछ लोगों की जाने चली जाती है, विवज़ा, क्या है ना उनको प्रॉपर ड्राइविंग करने आ रहा है, ना आप प्रॉपर रोड बना रहे हैं, कहीं गड्डे अचानक आ जाते हैं, तो इन सब को सुधारनी की जुरुत है, हर छे में इस तरह की समस्याएं नहीं रहेंगे, नहीं, बिल्कुल, बहुत कुछ चेंज आ जाएगा ना, और हमारे यहां ज़्यूरत है, अगर सही बोलिए, तो हमारे यहां उसकी ज़्यूरत ज्यूरत है विहार में, हम समय से बहुत पीछे चल रहे हैं, चाहे एजू के मामले म में तमिल्लाडू भेज देता है, बैंगलोर भेज देता है, आज वो पैसा यहां रहता है, यहां का विकास होता है, तो कुल मिला कि यह है कि जो योजनाय है, हवा हवाई नहों, आम आदमी तक पहुंचे, और जो सरकार, किसी भी पार्टी की, जो यहां तक पहुंचा और मैं पहले इंडियन रेवेन्यू सर्विस में था, और फिर छोड़के मैं इस छेत्र से जुड़ा हूँ, क्योंकि हमारे यहां करने वाला हूँ मैं, और मैं समाजी कार्जों में लगा रहता हूँ.